हाय फ्रेंड्स, गुड इवनिंग, नमस्ते, स्वागत है आप सभी का IAS PSC SOLUTION में। तो देखिए काफ़ी लेट हो गया और काफ़ी देर से आप लोग इंतज़ार भी कर रहे थे। सॉरी, सबसे पहले इतना देर हो गया, लगभग 45 मिनट आज क्लास लेट है। खैर चलिए शुरू करते हैं सेशन को। और आज हम लोग बिहार जीके देखने वाले हैं। बिहार सामान्य ज्ञान में आज हम बिहार के इतिहास को देखेंगे। बिहार हिस्ट्री में जो हमारा मॉडर्न हिस्ट्री है, जिससे सबसे ज़्यादा प्रश्न पूछे जाते हैं एग्जामिनेशन में, इससे हम लोग देखने वाले हैं आज प्रश्नों को। इसमें अलग-अलग सोर्सेज से प्रश्न लिया गया है, जैसे अलग-अलग किताबों से लिया गया है, केबीसी नैनो से भी क्वेश्चन लिए गए हैं। तो इसमें हम लोग कंप्लीट रिवीजन करने वाले हैं। अभी तक बिहार में हम लोगों ने बहुत कुछ पढ़ा है, लास्ट समय है हमारा एग्जाम का, तो ऐसे में ये आपके लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होगा रिवीजन क्लास हमारा। तो चलिए अब हम लोग शुरू करते हैं वीडियो को। काफ़ी लेट हो गया है पहले ही। शुरू करने से पहले आपको बताना चाहता हूँ कि <clears throat> आप लोगों का जो करंट अफेयर का समस्या है उसके लिए हमने ई बुक लॉन्च कर दिया है पूरे 20 महीने के करंट अफेयर का, ठीक है। तो आप इसको अवेल कर सकते हैं हमारे ऐप EDU Sol से। EDU Sol ऐप में आप लोगों को मिल जाएगा, ई बुक सेक्शन में आपको मिलेगा। और साथ ही बिल्कुल फ्री में मॉक टेस्ट भी आप लोगों को दिया जा रहा है, तो फ्री में मॉक टेस्ट भी लगाइए हमारे ऐप में जा करके। आज आपको सेट नंबर 24 लगाना है, ठीक है। कोशिश कीजिएगा दो दो सेट लगाइए, बिल्कुल फ्री है। और अपना रैंकिंग भी यहाँ पर देख सकते हैं, सॉल्यूशन भी देख सकते हैं, सब कुछ यहाँ पर देख सकते हैं। तो ऐप का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, EDU Sol सर्च करेंगे तो भी आपको मिल जाएगा। तो ये रहा आज का पहला प्रश्न। <clears throat> पहला प्रश्न है, बंगाल बिहार तथा उड़ीसा की दीवानी अधिकार ईस्ट इंडिया कंपनी को किसने प्रदान किया था? पहला प्रश्न बताइए, सेशन को शेयर कर दीजिए। कहा जा रहा है कि बंगाल बिहारी, बंगाल बिहार उड़ीसा की दीवानी अधिकार ईस्ट इंडिया कंपनी को किसने प्रदान किया था? देखिए बाबू, इसका सही जो आंसर होगा वह होगा ऑप्शन ए जो कर रहे हैं शाह आलम द्वितीय, इन्होंने किया था। इसके बारे में एक बार नहीं, मैं कई बार चर्चा कर चुका हूं। हमें पता है कि एक युद्ध हुआ था जिसका नाम था बक्सर का युद्ध, है ना। बक्सर युद्ध हुआ था 1764 ईस्वी में। यह हुआ था मुख्य रूप से अगर देखा जाए तो एक और अंग्रेज थे और एक और मीर कासिम था, ठीक, ठीक है, मीर कासिम। मीर कासिम ये बंगाल का नवाब था। इसके साथ मीर कासिम के साथ अवध के नवाब, है ना, शुजाउद्दौला, अवध के नवाब, और साथ ही उस समय मुगल बादशाह थे शाह आलम द्वितीय, शाह आलम द्वितीय, ठीक है। तो इन्होंने नेतृत्व किया था, इनका त्रिगुट था। और अंग्रेजों का जो नेतृत्व किया था वो क्या था, हेक्टर मुनरो ने, हेक्टर मुनरो ने। इसमें इनकी करारी हार होती है। हार के बाद फिर मीर कासिम युद्ध से भाग जाता है और इसके बाद 1765 ईस्वी में एक संधि होती है जिसको हम बोलते हैं इलाहाबाद की संधि, है ना, इलाहाबाद की संधि। और इसी इलाहाबाद की संधि के तहत बंगाल, बंगाल, बिहार और उड़ीसा की दीवानी अधिकार दे दिया गया था। शाह आलम द्वितीय ने अंग्रेजों को दे दिया था। दीवानी अधिकार कहने का मतलब यह हुआ कि राजस्व वसूली करने का अधिकार, ठीक है, राजस्व वसूली करने का अधिकार अब अंग्रेजों को मिल गया था जो शासक के पास था, यही चाहते थे ये, है ना। और यहीं से कहा जाता है कि द्वैत शासन की एक तरह से शुरुआत भी हुई थी। तो इसका सही जो आंसर होगा वो होगा ऑप्शन ए, शाह आलम द्वितीय। बिल्कुल। चलिए आगे चलते हैं। अगला प्रश्न है, बंगाल के किस नवाब ने मुंगेर को राजधानी बनाया था? वही जो हमने अभी पिछला क्वेश्चन देखा उसी क्वेश्चन से संबंधित यह भी प्रश्न है। देखिए इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी जो कर रहे हैं मीर कासिम, वो बिल्कुल सही आंसर कर रहे हैं। हमने अभी देखा कि बक्सर का युद्ध जो लड़ा गया था, है ना, बक्सर का युद्ध जो लड़ा गया था, इसके पीछे रीजन क्या था? इसके पीछे पहला जो कारण था वो ये था कि मीर कासिम को बंगाल का नवाब बनाया गया था। मीर कासिम जब बंगाल का नवाब बना तो नवाब बनने के बाद इसने सोचा कि अंग्रेजों के हस्तक्षेप से दूर रहने के लिए हमें राजधानी बदल देना चाहिए, और अंग्रेज जो है वो बंगाल में काफ़ी ज़्यादा हस्तक्षेप करते थे। तो सबसे पहला काम इसने ये किया कि मीर कासिम ने राजधानी बदल दी, और पहले जो राजधानी थी वो थी मुर्शिदाबाद, है ना, मुर्शिदाबाद राजधानी थी जो बंगाल में थी। अब मुर्शिदाबाद से ये लेकर के आ गया बिहार, सीधा बिहार के मुंगेर में, और यहीं पर मुंगेर को राजधानी बनाया। अब अंग्रेजों ने कहा कि भाई हम इसको इसलिए तो नहीं बनाए थे कि ये राजधानी बदल करके, हमने तो इसको कठपुतली बनाया था कि मेरे इशारों पर चले, मेरे कहने पर चले, मुझे जो चीज़ की ज़रूरत पड़े हम लोगों को वो ये पूरा करे, तो इसने तो राजधानी ही परिवर्तित कर दिया। अब यहाँ पर मुंगेर इसने राजधानी बदल करके और बंदूक बनाने का कारखाना भी, ठीक है, बंदूक का कारखाना भी स्थापित करवाया, बंदूक बारूद ये सब बनाने का कारखाना भी यहाँ पर इसने स्थापित करवा दिया, पहली बात। दूसरी बात इसने किया कि पटना पर अधिकार कर लिया, ठीक है, पटना पर अधिकार इसने कर लिया। वहां पर जो अंग्रेज अधिकारी था, है ना, उसको हरा करके और अधिकार कर लिया। इससे और भी ज्यादा खफा हो गए अंग्रेज। तब अंग्रेजों ने कहा कि पकड़ो इसे।
ठीक है। तब अंग्रेजों ने कहा कि अब इसे पकड़ो, अब ये ऐसे नहीं मानेगा। तो इसने मुंगेर को राजधानी बनाया था, मुर्शिदाबाद से मुंगेर राजधानी इसने परिवर्तित की थी। सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में शाह आलम द्वितीय द्वारा बिहार का दीवानी अधिकार प्राप्त करने के बाद ईस्ट इंडिया कंपनी ने किसे बिहार का प्रथम नायब दीवान बनाया था? उसी क्वेश्चन से संबंधित यह भी प्रश्न है। सेशन को लाइक और शेयर करते जाइए बाबू, सेशन को शेयर करते जाइएगा। देखिए इसका सही आंसर होगा अंग्रेजों ने बना दिया था सीताब राय को, ठीक है, सीताब राय को। बिहार में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का मुख्य संगठनकर्ता कौन था? अठारह सौ सत्तावन में, अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में अलग अलग जगह पे विद्रोहियों ने विद्रोह कर दिया था अंग्रेजों के खिलाफ। बिहार भी इसमें था और बिहार किसी भी विद्रोह में अगर देखा जाए तो बिहार पीछे नहीं था। तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में अगर अठारह सौ सत्तावन ईस्वी से पूछा जाए तो मुख्य रूप से दो लोगों से ही ज़्यादातर प्रश्न बनता है। एक तो बनता है कुंवर सिंह से, ठीक है, कुंवर सिंह से क्वेश्चन बनता है सबसे पहली बात, और हर वर्ष बीपीएससी कुंवर सिंह से क्वेश्चन पूछता है। और दूसरा पूछता है पीर अली से, ठीक है, पीर अली इन्होंने पटना से नेतृत्व किया था और सर्वप्रथम इन्हीं को पकड़ करके और फांसी दे दी गई थी। ये पीर अली पुस्तक विक्रेता थे, किताबें बेचते थे पटना में, और पटना से अठारह सौ सत्तावन की क्रांति तीन जुलाई को इन्होंने नेतृत्व किया था, फिर पकड़ करके और इनको फांसी पर लटका दिया गया था। वैसे कुंवर सिंह जो है इन्होंने आरा में अगर आए, आरा, जगदीशपुर, ठीक है, जगदीशपुर या फिर भोजपुर या बिहार, ठीक है, तो यहाँ से साथ ही साथ इन्होंने ये किया कि बिहार से तो अंग्रेजों को खदेड़ा ही, दूसरे राज्यों में जाकर के हमने ये भी पढ़ा है कि रीवा का एक राजा था, वहाँ पर ये जाना चाहते थे और वहाँ भी अंग्रेजों को खदेड़ना चाहते थे, लेकिन रीवा का राजा उनको आने पर प्रतिबंध लगा दिया था कुंवर सिंह को कि नहीं हम आपको नहीं, फिर भी ये छुप करके और वहाँ पर गए थे। निम्नलिखित में से बिहार के किस बहावी नेता को आजीवन कारावास की सजा मिली थी? देखिए ये थोड़ा छोटा छोटा आप लोगों को दिखाई देगा, है ना, छोटा दिखाई देगा। कहा जा रहा है कि बहावी नेता को आजीवन कारावास की सजा दी गई थी। क्वेश्चन नंबर फाइव, देखिए इसका सही आंसर होगा बिलायत अली, इनायत अली और अहमदुल्ला, ठीक है, एक दो और तीन। सूची वन को दो के साथ सुमेलित कीजिए और कूट की सहायता से, अच्छा कूट यहाँ पर नहीं दिया हुआ है क्या, इसको स्किप करते हैं प्रश्न को। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के संदर्भ में निम्नलिखित में से असत्य कथन का चयन कीजिए। गलत कौन है? अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के बारे में पिछला क्वेश्चन अधूरा था इसलिए मैंने उसको स्किप कर दिया। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के संदर्भ में निम्नलिखित में से गलत कौन सा है ये पूछा जा रहा है। पहला देखिए, तीन जुलाई अठारह सौ सत्तावन को एक व्यापक विद्रोह पीर अली के नेतृत्व में प्रारंभ हुआ। अभी जस्ट हम पीर अली की बात कर रहे थे, ये बिल्कुल सही है, पटना में इन्होंने किया था और ये एक पुस्तक विक्रेता थे पीर अली, ठीक है। दूसरा है, रोहिणी छावनी में सैनिक विद्रोह के बाद इसका मुख्यालय भागलपुर स्थानांतरित कर दिया गया था। सर्वप्रथम अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति हुई थी, ठीक है, सर्वप्रथम ये हुई थी देवघर में, ठीक है, देवघर में रोहिणी में हुई थी, ठीक है, अठारह सौ, अभी वर्तमान में ये झारखंड में अवस्थित है, ठीक है। तो यहाँ रोहिणी जो छावनी थी यहाँ पर विद्रोह किया था सिपाहियों ने। अब इसके बाद इसका जो मुख्यालय था, हेडक्वार्टर, इसको बदल दिया गया था, भागलपुर कर दिया गया था। तीसरा है, पटना, शाहाबाद, सारण, चंपारण आदि जिलों में मार्शल लॉ लागू किया गया था। मार्शल लॉ कहा जाता है जहां पर सैनिक खुद निर्णय ले सकता है कि हमें यहाँ क्या करना है, सैनिक कानून एक तरह से हम कह सकते हैं। तो मार्शल लॉ यहाँ पर लागू कर दिया गया था। बाबू कुंवर सिंह ने पटना में अंग्रेजों की व्यापक स्तर पर हत्या की। देखिए पटना में नहीं किया था इन्होंने, ठीक है, इसलिए ये गलत हो जाएगा, तो ये असत्य है, ऑप्शन डी। Bihar का प्रथम उर्दू अखबार कौन सा था, बताइए। Bihar का पहला उर्दू अखबार कौन सा था? नक्शे पायदार, मैखानी इल्हाम, सिराते मुस्तकीन या नूरुल अनवार, बताइए। देखिए बाबू, इसका सही आंसर होगा जो भी डी कर रहे हैं नूरुल अनवार, ऑप्शन डी, वो बिल्कुल सही आंसर कर रहे हैं। बात आती है, कभी-कभी ये भी पूछा जाता है कि Bihar का ये पहला अखबार नूरुल अनवार जो था, इसका प्रकाशन कहाँ से किया जाता था? तो इसका प्रकाशन किया जाता था आरा से। किसके द्वारा किया जाता था? तो मोहम्मद हासिम के द्वारा किया जाता था, ठीक है, मोहम्मद हासिम, मोहम्मद हासिम के द्वारा इसका प्रकाशन किया जाता था। अगर आप लोगों से पूछे कि पहला अंग्रेजी अखबार कौन सा था, Bihar का पहला अंग्रेजी अखबार कौन सा था, तो द Bihar हेराल्ड, है ना, द Bihar हेराल्ड, ठीक है, द Bihar हेराल्ड जो था वो प्रथम अंग्रेजी अखबार था, ठीक है, प्रथम अंग्रेजी अखबार यही था। इसका प्रकाशन अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में हुआ था गुरु प्रसाद सेन के द्वारा। गुरु प्रसाद सेन, गुरु प्रसाद सेन के द्वारा सर्वप्रथम इसकी शुरुआत की गई थी, ठीक है, यह चीज याद रखना है।
अगर आप लोगों से पूछे कि प्रथम हिंदी समाचार पत्र कौन सा था, ठीक है, हिंदी के बारे में अगर पूछ ले कि पहला हिंदी समाचार पत्र कौन सा था, तो इसका नाम था बिहार बंधु, ठीक है, बिहार बंधु। बिहार बंधु पहला हिंदी समाचार पत्र था बिहार का। अब ये पटना से प्रकाशित होता था और 1874 में इसका सर्वप्रथम प्रकाशन हुआ था। कहाँ से होता था? तो पटना से इसका प्रकाशन होता था। तो ये सब चीजें जो है वो आप लोगों को याद रखनी है। अब अगर आपसे पूछे कि हिंदी दैनिक समाचार पत्र कौन सा था, तो सर्वहितैषी, सर्व सर्वहितैषी, ठीक है, ये दैनिक था, मतलब कि रोज निकलता था ये, ठीक है, रोज ये निकाला जाता था। 1890 में, 1890 में सर्वप्रथम इसका प्रकाशन किया गया था और पटना से ही इसको भी निकाला जाता था। तो क्वेश्चन इन सब से पूछा जाता है। अच्छा, कभी-कभी एक प्रश्न और आप लोगों से पूछा जाता है, प्रश्न जो आपसे पूछा जाता है, कहाँ गया स्लाइड, एक प्रश्न और पूछा जाता है कि बिहार को अलग करने में, ठीक है, बिहार को पृथक करने में कौन सी पत्रिका ने मुख्य भूमिका निभाई थी? तो द बिहारी और the Bihar Times, the Bihari and the Bihar Times, ठीक है, the Bihari and the Bihar Times ने मुख्य भूमिका निभाई थी बिहार को पृथक करने में, अलग करने में। यहां से भी प्रश्न आप लोगों से पूछा जाता है। बिहार टाइम्स की अगर हम बात करें तो बिहार टाइम्स की स्थापना सर्वप्रथम 1903 ईस्वी में की गई थी, 1903 ईस्वी में की गई थी। कहां से? तो पटना से इसको निकाला जाता था, ठीक है, पटना से इसको निकाला जाता था। 1906 में भागलपुर से ये फिर प्रकाशित होने लगा था, ठीक है, और बिहारी न्यूज बन गया था ये। नेक्स्ट है, ब्रिटिश सैनिकों के लिए अनाज भंडार हेतु पटना में गोलघर का 1786 में किस वास्तुकार ने निर्माण पूरा किया था? बताइए। हाँ, सच्चिदानंद सिन्हा के नेतृत्व में बिहार आंदोलन का नेतृत्व किया गया था, बिहार को पृथक करने के लिए, अलग करने के लिए। कहा जा रहा है कि 1786 ईस्वी में, डेट यहां पर दिया हुआ है, ध्यान दीजिएगा, 1786 ईस्वी में गोलघर का निर्माण किया गया था। इसके वास्तुकार कौन थे, ये पूछा जा रहा है। देखिए बाबू, इसका सही आंसर होगा जॉन गास्टिन, ठीक है, जॉन गास्टिन के नेतृत्व में इसका निर्माण किया गया था। अच्छा, 1770 में, अच्छा पूछा ऐसे जाएगा कि क्यों इसका निर्माण किया गया था, तो 1770 ईस्वी में एक भयानक अकाल पड़ा था। उस अकाल को ध्यान में रखते हुए अनाज भंडारण के लिए इस गोल <coughs> सॉरी इस गोल घर का निर्माण करवाया गया था, ठीक है।
आरंभ अगर पूछे कि इसका आरंभ जो है वो कब किया गया था, तो सत्रह सौ चौरासी में आरंभ किया गया था और पूर्ण करवाया गया था सत्रह सौ छियासी ईस्वी में। एक प्रश्न और यहाँ से बनता है, ये पूछा जाता है कि इस समय गोलघर के निर्माण के समय आ, किसके समय में करवाया गया था, तो कर्नवालिस के समय में, ठीक है, कर्नवालिस के समय में। वायसराय कौन था, ऐसे क्वेश्चन आपसे बन सकता है, तो कर्नवालिस था गवर्नर जनरल उस समय। आगे के प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न है, बिहार में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह नेता विद्रोह के नेता अमर सिंह को किसने गिरफ्तार किया था? अमर सिंह को किसने गिरफ्तार किया था? सैमुअल ने, लुगार्ड ने, महाराजा जंग बहादुर ने या महाराजा जयप्रताप सिंह ने? देखिए इनके बारे में भी पहले हम लोग चर्चा कर चुके हैं। ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा। अमर सिंह जो थे, अमर सिंह ये कुंवर सिंह के भाई थे, ठीक है, कुंवर सिंह के छोटे भाई थे ये। और अमर सिंह का जो क्षेत्र था वह था रोहतास, ठीक है, रोहतास वाला जो एरिया था, रोहतास सासाराम अभी जो है वर्तमान में, ये जो क्षेत्र था वो इनके अंडर में था, अमर सिंह के नेतृत्व में। अमर सिंह जब कुंवर सिंह की मृत्यु होती है, हमने पढ़ा है कुंवर सिंह की जब मृत्यु होती है तो अमर सिंह फिर अठारह सौ सत्तावन की बागडोर पूरी तरह से अपने हाथ में बिहार का ले लेते हैं। मतलब अठारह सौ सत्तावन के अंग्रेजों के खिलाफ जो है वो लड़ना ये अमर सिंह शुरू कर देते हैं। और इन्होंने ये लड़ाई किस आ, मतलब कि आ, कैसे ये लड़ाई करते थे, तो गुरिल्ला युद्ध करते थे, गुरिल्ला युद्ध, और लोगों को गुरिल्ला युद्ध में ही प्रशिक्षण देते थे। गुरिल्ला युद्ध कहा जाता था, मतलब कि छिप करके युद्ध करते थे, पहाड़ों में जंगलों में जा करके, और अंग्रेजों के खिलाफ युद्ध करते थे ये। बिहार के पृथक बिहार के पृथक राज्य के रूप में स्थापना कराने में किस राजनेता का सक्रिय योगदान था? अभी इनकी बात हम कर ही रहे थे, क्वेश्चन आ गया। देखिए, सच्चिदानंद सिन्हा की मुख्य भूमिका थी। हमें पता है कि बिहार को अलग किया गया था 1912 में, ठीक है, घोषणा 1911 में ही कर दी गई थी। 12 दिसंबर 1911 को इसकी घोषणा कर दी गई थी दिल्ली दरबार में। उसके बाद 1912 में बिहार को अलग प्रांत के रूप में दर्जा दिया गया था, बंगाल से अलग कर दिया गया था। बिहार सॉरी बिहार, झारखंड और उड़ीसा तीनों को अलग कर दिया गया था, ठीक है। उसमें सच्चिदानंद सिन्हा की मुख्य भूमिका थी। ये वही सच्चिदानंद सिन्हा हैं जिनको अस्थायी अध्यक्ष बनाया गया था संविधान सभा का, अस्थायी अध्यक्ष इनको बनाया गया था संविधान सभा का।
Bihar राज्य की स्थापना की घोषणा किस दिन की गई थी? ध्यान दीजिएगा कि यहाँ पर घोषणा है, शब्दों पे ध्यान दीजिएगा। कहा जा रहा है कि Bihar राज्य की स्थापना की घोषणा किस दिन हुई थी। क्वेश्चन नंबर बारह, देखिए इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए जो कर रहे हैं वो बिल्कुल सही आंसर कर रहे हैं। बारह दिसंबर उन्नीस सौ ग्यारह को इसकी घोषणा की गई थी, है ना। अब देखिए बारह दिसंबर दिल्ली दरबार में, अभी जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया कि दिल्ली दरबार लगाया गया था और उसी में इसकी घोषणा की गई थी। इसके बाद बाईस मार्च उन्नीस सौ बारह को Bihar एक अलग प्रांत के रूप में गठित हुआ था। लेकिन अगर आप लोगों से पूछे कि औपचारिक रूप से Bihar की स्थापना कब की गई थी, तो एक अप्रैल उन्नीस सौ बारह को, एक अप्रैल उन्नीस सौ बारह को औपचारिक रूप से, ठीक है, औपचारिक रूप से इसका गठन कर दिया गया था, ठीक है। मतलब बंगाल से अलग Bihar के प्रांत के रूप में कार्य करना शुरू कर दिया था एक अप्रैल उन्नीस सौ बारह से Bihar ने, ठीक है। और Bihar के लिए अलग विधान परिषद का गठन उन्नीस सौ छत्तीस में किया गया। उन्नीस सौ छत्तीस में विधान परिषद का गठन किया गया, विधान परिषद, ठीक है। और इसके बाद यहाँ पर फिर चुनाव होता है। सिद्धू कान्हू चांद भैरव नामक चार भाइयों का संबंध निम्न में से किस विद्रोह से है? और इनकी दो बहन भी थी, फूलो और झानो, है ना। सिद्धू कान्हू चांद भैरव फूलो झानो, ठीक है। तो इनका संबंध किस विद्रोह से है? कई बार इससे क्वेश्चन पूछा गया है आपके एग्जाम में। बहुत बढ़िया, देखिए इसका सही आंसर होगा संथाल विद्रोह। कई बार क्वेश्चन ये बना है कि संथाल विद्रोह कब हुआ था, तो अठारह सौ पचपन छप्पन ईस्वी में संथाल विद्रोह किया गया था और इसके नेत-, इसका नेतृत्व इन चारों भाइयों ने किया था। अच्छा, इस विद्रोह को और किस नाम से जाना जाता है? अगर आप लोगों से पूछ ले कि इस विद्रोह को और किस नाम से जाना जाता है, तो इस विद्रोह को हूल विद्रोह भी कहा जाता है, ठीक है। इसी को हूल विद्रोह, हूल विद्रोह के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। भारत की प्रथम जन क्रांति थी हूल विद्रोह या संथाल विद्रोह, ये कार्ल मार्क्स ने कहा है। कार्ल मार्क्स ने इसके बारे में टिप्पणी की है कि ये भारत का प्रथम जन विद्रोह था, प्रथम जन विद्रोह। तो यहां से भी प्रश्न बन सकता है कि भारत का प्रथम जन विद्रोह कार्ल मार्क्स ने किस विद्रोह के बारे में कहा है? इस विद्रोह को हूल विद्रोह या फिर संथाल विद्रोह या खूनी विद्रोह के नाम से भी जाना जाता है। सिद्धू को गिरफ्तार कर लिया जाता है अठारह सौ पचपन में और फिर फांसी दे दिया जाता है, ठीक है। अठारह सौ पचपन में 1855 ईस्वी में, 1855 में एग्जैक्ट डेट जो था वो था 5 दिसंबर। 5 दिसंबर 1855 को सिद्धू को फांसी दे दी जाती है। कान्हू को 23 फरवरी 1856 को, 23 फरवरी 1856 को पकड़ करके और फांसी दे दिया जाता है, ठीक है। और फिर आगे चांद भैरव को भी मार दिया जाता है। हो सकता है क्वेश्चन ये भी आप लोगों से पूछ ले कि जो 1855-56 ईस्वी में संथाल विद्रोह हुआ था उसका दमन किसके द्वारा किया गया था, तो कैप्टन अलेक्जेंडर, इसमें कैप्टन अलेक्जेंडर, ठीक है, captain Alexander, lieutenant Thomson, lieutenant Thomson, ठीक है, लेफ्टिनेंट थॉमसन और लेफ्टिनेंट रीड, लेफ्टिनेंट रीड, इन्होंने मिलकर के इन लोगों ने और संथाल विद्रोह का दमन किया था, इसको कुचल दिया था। संथाल विद्रोह वर्तमान में भागलपुर से लेकर के और राजमहल की पहाड़ियों तक फैला हुआ था और इस क्षेत्र को दामिने कोह के नाम से जाना जाता है, ठीक है। निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए और कूट की सहायता से सही उत्तर का चयन कीजिए। ये इतना बड़ा क्वेश्चन है कि बिल्कुल छोटा छोटा दिख रहा होगा आप लोगों को, है ना। चलिए मैं इसका आंसर आप लोगों को बता देता हूँ। कोल विद्रोह, कोल विद्रोह कब हुआ था बाबू? तो कोल विद्रोह हुआ था 1831-32 में, है ना, 1831-32 में कोल विद्रोह हुआ था। भूमिज विद्रोह हुआ था, नहीं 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 नहीं, कोल विद्रोह जो हुआ था वो इकतीस बत्तीस, हाँ। और भूमिज विद्रोह जो हुआ था, भूमिज विद्रोह वो, वो हुआ था अठारह सौ बत्तीस तैतीस में, ठीक है, बत्तीस तैतीस में, ये लिखा हुआ नहीं है अच्छे से। और संथाल विद्रोह अठारह सौ पचपन छप्पन में हुआ था, ठीक है, पचपन छप्पन में। मुंडा विद्रोह की बात करें तो अठारह सौ निन्यानवे से उन्नीस सौ, है ना। Bihar का कौन सा क्षेत्र सत्रह सौ सत्तर इकहत्तर, आपका टाइपिंग सत्रह सौ सत्तर इकहत्तर में सन्यासी विद्रोह का केंद्र था, बताइए। Bihar का कौन सा क्षेत्र सत्रह सौ सत्तर इकहत्तर में सन्यासी विद्रोह का केंद्र था? देखिए बाबू, इसका सही जो आंसर होगा वो होगा ऑप्शन बी, पूर्णिया। पूर्णिया को मैप में अगर आप देखेंगे तो पूर्णिया बंगाल से लगा हुआ है, है ना। और हमें पता है कि सन्यासी विद्रोह जो है वो सर्वप्रथम 1770 ईस्वी में बंगाल में ही शुरू हुआ था। आपको बता दूं कि बंकिम चंद्र चटर्जी ने एक उपन्यास लिखी है जिसका नाम है आनंद मठ, आनंद मठ। और इस आनंद मठ पुस्तक में सन्यासी विद्रोह का वर्णन किया गया है। और सन्यासी विद्रोह के पीछे रीजन ये था कि जो हिंदू, नागा, गिरी ये सब लोग थे, उन पर जो टैक्स ज़्यादा लगाया जा रहा था, यात्रा पर प्रतिबंध लगाया जा रहा था, या कहीं पूजा पाठ के लिए जाते थे, तीर्थ यात्रा पर जाते थे, तो उन पर टैक्स लगा दिया गया था। तो इसलिए इन लोगों ने विद्रोह कर दिया था। तो ज़्यादातर जो है वो गिरी ब्राह्मणों का इसमें हाथ था या गिरी ब्राह्मणों का योगदान था इस विद्रोह में, ठीक है। ये काफ़ी ज़्यादा लूटपाट करते थे, अंग्रेजों का जहाँ ठिकाना होता था, गोदाम होता था, वहाँ से जाकर के अनाज चुरा लेते थे। काफ़ी ज़्यादा उपद्रव इन लोगों ने किया था। तो सन्यासी विद्रोह का दमन जो किया था वो वारेन हेस्टिंग्स ने किया था। दमन वारेन हेस्टिंग्स, सन्यासी विद्रोह का दमन वारेन हेस्टिंग्स के नेतृत्व में किया गया था और लगभग 1820 ईस्वी में इसका दमन कर दिया गया था। बिहार में नोनिया विद्रोह जो 1778 से 1800 के मध्य हुआ था, इसके दौरान निम्न में से कौन सा जिला प्रभावित हुआ था? नोनिया विद्रोह के बारे में पूछा जा रहा है कि कौन सा जिला नोनिया विद्रोह से प्रभावित हुआ था। सबसे पहले तो जानना यह है कि ये नोनिया जो है वो था क्या। तो नोनिया एक जाति थी और ये नोनिया लोगों का काम था कि ये लोग सोरा का उत्पादन करते थे, ठीक है, सोरा का उत्पादन करते थे। जितनी भी चाहे ईस्ट इंडिया कंपनी हो या जो भी यूरोपीय कंपनियां हों, बिहार में ये लोग आए तो मुख्य रूप से इसी सोरे के व्यापार के लिए आए थे। सोरा पोटेशियम नाइट्रेट को कहा जाता है, जो काफ़ी विस्फोटक होता है, है ना। सोरे का मुख्य रूप से उपयोग विस्फोटक बनाने में किया जाता था, बारूद ये सब बनाने में किया जाता था। तो अंग्रेजों ने सोरा पर एकाधिकार कर लिया कि भाई इसमें मेरा अधिकार है, तुम लोग उत्पादन करो, इसके बदले तुमको हम पैसा देंगे। फ्रांसीसी कंपनियां और भी अलग अलग जो कंपनियां थी, इन्होंने इनको कहा नोनिया लोगों को कि हम ज़्यादा पैसे देंगे, ठीक है, ज़्यादा पैसे देंगे, हमको बेच दो। इन लोगों ने चुपके से बेचना शुरू कर दिया दूसरे कंपनियों को। अंग्रेजों को जब ये पता चला कि ये लोग चुपके से व्यापार कर रहे हैं, तो अंग्रेजों ने इन पर दमन की नीति अपनाई, है ना, रोकने का प्रयास किया। तब जाकर के नोनिया लोगों ने विद्रोह कर दिया था अंग्रेजों के खिलाफ। तो इसी को कहा जाता है नोनिया विद्रोह। तो नोनिया विद्रोह जो है वो सारण, वैशाली, पूर्णिया इन सभी क्षेत्रों में फैला हुआ था। तो इसका सही आंसर होगा सभी, ठीक है। रुदन मुंडा एवं कुंटा मुंडा का संबंध किस विद्रोह से था, बताइए। हाँ, करंट अफेयर बाबू परसों से एक सेशन करंट अफेयर का डेली आएगा आप लोगों के लिए, ठीक है। टॉपिक वाइज डेढ़ साल का करंट अफेयर मैं लेकर के आने वाला हूं, ठीक है। तो चिंता मत कीजिए, करंट अफेयर के लिए कंटेंट तैयार है।
रुदन मुंडा एवं कुंटा मुंडा का संबंध किस विद्रोह से था? क्वेश्चन नंबर सत्रह, देखिए इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए जो कर रहे हैं तमाड़ विद्रोह। देखिए तमाड़ विद्रोह जो है ये छह चरणों में हुआ था, एक चरण में नहीं हुआ था। तमाड़ विद्रोह छह चरणों में हुआ था। सर्वप्रथम सत्रह सौ बेरासी ईस्वी में तमाड़ विद्रोह हुआ था। किसके नेतृत्व में हुआ था? तो भोलानाथ सिंह ठाकुर, ठाकुर भोलानाथ सिंह के नेतृत्व में यह हुआ था, ठीक है, सत्रह सौ बेरासी से तिरासी ईस्वी में, है ना। इसके बाद लास्ट जो छठा हुआ था ये पहला था, और छठा जो हुआ था छह स्टेज में जो हुआ था वो 1819 में हुआ था। 1819 से 1821 तक ये चला था, ठीक है। और इसका नेतृत्व रुदन मुंडा और कुंटा मुंडा के द्वारा किया गया था, ठीक है। खरवार आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? क्वेश्चन नंबर 18 बताइए। हाँ, करंट अफेयर का पीडीएफ भी मिलेगा। खरवार आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? बुद्धू भगत, गणपत राय, भागीरथ मांझी या विश्वनाथ सहदेव? देखिए बाबू, इसका सही आंसर होगा भागीरथ मांझी के नेतृत्व में खरवार आंदोलन हुआ था। खरवार आंदोलन कब हुआ था? 1874 में हुआ था। कहां पर हुआ था? संथाल परगना। वर्तमान में अगर बात करें तो झारखंड के संथाल परगना के क्षेत्र में यह हुआ था, ठीक है। बिरसा मुंडा का जन्म स्थान था, बिरसा मुंडा का जन्म स्थान उलीहातू, सिलीगांव, बंदगांव या बगनीडीह। देखिए इसका सही आंसर होगा उलीहातू में इनका जन्म हुआ था। वर्तमान में उलीहातू की बात करें तो खूंटी में है, ठीक है, खूंटी में। खूंटी एक जिला है जो झारखंड में है और रांची से अलग होकर के और ये बना है, ठीक है, खूंटी जिला का निर्माण हुआ है। तो उलीहातू में इनका जन्म हुआ था और सुगना मुंडा इनके पिताजी का नाम था। इनको धरती आवा के नाम से लोग जानते थे, ठीक है, धरती आवा के नाम से पुकारते थे। इन्होंने अपने आप को भगवान का दूत घोषित किया था, भगवान का दूत इन्होंने घोषित किया था। इनके द्वारा शुरू किया गया जो आंदोलन था उसको मुंडा विद्रोह के नाम से जानते हैं, ठीक है, या इसी को उलगुलान विद्रोह के नाम से जानते हैं, ठीक है, उलगुलान। यहाँ से मेंस में भी क्वेश्चन पूछा जाता है इनसे।
बिरसा मुंडा के गुरु का नाम क्या था? बिरसा मुंडा के गुरु का नाम क्या था? हाँ, क्वेश्चन आ ही गया, आप आंसर कर ही रहे थे और क्वेश्चन आ गया। देखिए इनके गुरु का नाम था आनंद पांडे, ऑप्शन बी आनंद पांडे। इसे धरती आवा के नाम से जाना जाता है, धरती का पिता, अभी जस्ट मैंने बताया बिरसा मुंडा को। किसके नेतृत्व में ताना भगत आंदोलन में, ताना भगत असहयोग आंदोलन में भाग लेकर पहली बार स्वतंत्रता आंदोलन में शामिल हुए थे? बताइए, बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है ये सब। देखिए बाबू, सबसे पहले तो ताना भगत आंदोलन की बात करें, ताना भगत आंदोलन की बात करें तो ये आंदोलन शुरू हुआ था 1914 ईस्वी में, ठीक है, 1914 ईस्वी में, इक्कीस अप्रैल 1914 को। किसके नेतृत्व में? तो जतरा भगत के नेतृत्व में इसकी शुरुआत की गई थी। लेकिन कहा जा रहा है कि पहली बार स्वतंत्रता आंदोलन में ये जो आंदोलन करते थे, आदिवासियों का, जनजातियों का जो आंदोलन था, वो आंदोलन इसलिए नहीं होता था कि हमें आज़ादी चाहिए, आंदोलन इसलिए करते थे कि हमारे ऊपर जो कर थोप रहे हो तुम लोग, इतना जहां हम टैक्स नहीं देंगे, हमारे क्षेत्र में तुम लोग क्यों आ रहे हो, हमें कोई डिस्टर्ब मत करो, ठीक है, हमारे क्षेत्र में मत आओ, इसलिए ये आंदोलन करते थे, ठीक है, जिसको ये दीकू कहते थे, गैर आदिवासी लोगों को दीकू कहते थे, और दीकुओं को अपने क्षेत्र में ये नहीं आने देना चाहते थे, ठीक है। ज्यादा कर के बढ़ोतरी के कारण भी ये आंदोलन करते थे, साहूकारों के कारण आंदोलन करते थे। इनका उद्देश्य नहीं होता था कि भारत को आज़ाद कराना है। भारत को आज़ाद कराने के लिए गांधी जी और कांग्रेस ये सब के जो नेता थे वो लोग अलग-अलग आंदोलन कर रहे थे। जैसे अगर हम बात करें तो असहयोग आंदोलन है ना, तो असहयोग आंदोलन जो था वो एक स्वतंत्रता आंदोलन था। तो कहा जा रहा है कि ताना भगत स्वतंत्रता आंदोलन असहयोग आंदोलन में, है ना, पहली बार शामिल हुए। तो देखिए इसका सही आंसर होगा सिद्धू भगत, है ना, सिद्धू भगत के नेतृत्व में। महात्मा गांधी के द्वारा सर्वप्रथम असहयोग आंदोलन अगस्त 1921 ईस्वी में शुरू किया गया था। और इस आंदोलन को देखिए, ये जो आंदोलन था बाबू, ताना भगत आंदोलन की अगर हम बात करें तो इस आंदोलन को बिरसा मुंडा के आंदोलन का विस्तार ही माना जाता है, ठीक है। महात्मा गांधी के सबसे प्रिय अनुयायी टाना भगत थे। विशुद्ध गांधीवादी तरीके से लड़ा गया पहला आदिवासी अहिंसक आंदोलन था। वही क्वेश्चन है, सेम क्वेश्चन। कहा जा रहा है कि गांधीवादी तरीके से लड़ा गया, क्योंकि देखिए जनजातियों का जो भी आंदोलन था वो हिंसक आंदोलन था, ये मारते थे, सीधा तीर कमान से मारते थे, लेकिन ये जो आंदोलन था वो अहिंसक आंदोलन था।
और गांधीवादी तरीके से लड़ा गया था? बताइए। देखिए इसका सही आंसर होगा ताना भगत आंदोलन। और ताना भगत आंदोलन किसमें आ गया था? ताना भगत आंदोलन असहयोग आंदोलन, असहयोग आंदोलन जो गांधी जी के द्वारा शुरू किया गया था, इसके साथ मिलकर के ये आंदोलन कर रहे थे, है ना। ताना भगत ने कांग्रेस अधिवेशन में भी भाग लिया था। ताना भगत की अगर हम बात करें, कहाँ लिखूं, हाँ, ताना भगत की अगर हम बात करें तो ये कांग्रेस अधिवेशन में भी भाग लेते हैं। अब कांग्रेस अधिवेशन जो होता है, किस किस अधिवेशन में ये भाग लेते हैं, तो 1922 में होता है कांग्रेस का अधिवेशन गया में, ठीक है, गया अधिवेशन में भी ताना भगत ये शामिल होते हैं। 23 में नागपुर में होता है, 1923 ईस्वी में नागपुर में अधिवेशन होता है, इसमें भी ये शामिल होते हैं। 40 में रामगढ़ में होता है, 1940 में रामगढ़ में यह अधिवेशन होता है। तो इन सभी अधिवेशन में ताना भगत शामिल होते हैं। किस जनजातीय आंदोलन को शफ्फा होड़ आंदोलन के नाम से भी जाना जाता है? बफरिंग हो रहा है, बफरिंग हो रहा है क्या? एक बार मैं थोड़ा देख लेता हूं, ठीक तो चल रहा है, सही है। किस जनजातीय आंदोलन को शफा होड़ आंदोलन के नाम से भी जाना जाता है? क्वेश्चन नंबर 24 बताइए। इसका सही आंसर होगा खरवार आंदोलन को, ऑप्शन बी, खरवार आंदोलन को, है ना। किस आदिवासी आंदोलन में परंपरागत अर्थात झूम खेती की तरफ लौटने का आह्वान किया गया था? देखिए झूम की खेती किसको कहा जाता है? इसी झूम की खेती को स्थानांतरित कृषि भी कहा जाता है, है ना। स्थानांतरित कृषि ये हमारा पूर्वी भारत जो है पहाड़ी क्षेत्रों में काफ़ी ज़्यादा किया जाता था जनजातियों के द्वारा ही। तो बिहार में भी, वर्तमान झारखंड में भी ताना भगत आंदोलन ने कहा था कि भाई हमें फिर से स्थानांतरित कृषि करना चाहिए, इसके तरफ लौटना चाहिए। स्थानांतरित कृषि में क्या होता था कि एक जगह कहीं पर खेती कर लिया, एक जगह खेती करने के बाद फिर इसको इस जगह को छोड़ करके और दूसरे जगह ये जा करके वनों की कटाई करके झाड़ियों को साफ करके और वहां पर जा करके खेती करते, मतलब कि स्थानांतरित हो जाते थे। तो इसी को स्थानांतरित कृषि या झूम की कृषि कहा जाता है। किस जनजाति विद्रोह की चर्चा कार्ल मार्क्स ने अपनी पुस्तक नोट्स ऑन इंडियन हिस्ट्री में की है? अभी इनके बारे में हम चर्चा कर रहे थे, बताइए।
संथाल विद्रोह, है ना, पहला जन विद्रोह इसके बारे में इन्होंने कहा था। निम्नलिखित में से किसका सुमेल नहीं है? क्वेश्चन नंबर 27, अच्छे से देखिए, अच्छे से देख करके और आंसर कीजिएगा। चंपारण आंदोलन नेहरू जी के नेतृत्व में हुआ था क्या? बिहार स्टूडेंट्स राजेंद्र प्रसाद, कांग्रेस का आ, गया अधिवेशन जो होता है चितरंजन दास के नेतृत्व में होता है, ठीक है। बिहार प्रादेशिक किसान सभा swami sahjnand के नेतृत्व में होता है। ये तीनों ठीक है, है ना, लेकिन ये गलत है। चंपारण आंदोलन 1917 में गांधी जी के नेतृत्व में हुआ था, न कि नेहरू जी इससे संबंधित है, तो ऑप्शन ए गलत है। 1908 में मुजफ्फरपुर बम कांड में किसकी हत्या का प्रयास किया गया था? मुजफ्फरपुर बम कांड में किसको मारने का प्रयास किया गया था? देखिए ये जो घटना हुई थी ये 30 अप्रैल 30 अप्रैल 1908 को ये घटना हुई थी। 30 अप्रैल 1908 को ये घटना हुई थी। अब ये जो घटना है वो हुई थी मुजफ्फरपुर में। इस घटना में हुआ क्या था कि मुजफ्फरपुर का जिला जज था और उसका नाम था किंग्सफोर्ड। अब किंग्सफोर्ड को मारने का प्रयास किया था खुदीराम बोस और प्रफुल्ल चाकी ने। खुदीराम बोस और प्रफुल्ल चाकी ने, इन्होंने इसलिए इसको मारने का प्रयास किया था कि जो भी क्रांतिकारी नेता थे उनको सीधा ये फांसी का फांसी की सजा देता था। तो इन लोगों ने कहा कि इसको छोड़ेंगे नहीं, इसको मारेंगे। इन लोगों ने बम मारा इसके गाड़ी के ऊपर, लेकिन ये बच निकला, किंग्सफोर्ड बच निकला। और एक वकील थे जिनका नाम था प्रिंगले केनेडी। अब प्रिंगले केनेडी की पत्नी और इनकी बेटी इस बम कांड में मारी गई। इनकी गाड़ी पर बम चला गया और ये मारी गई। तो किंग्सफोर्ड बच निकला था। खुदीराम बोस और प्रफुल्ल चाकी ने इसको अंजाम दिया था। अब यहां पर खुदीराम बोस को पकड़ करके फांसी पर लटका दिया जाता है और प्रफुल्ल चाकी ने आत्महत्या कर ली थी। भारत छोड़ो आंदोलन के क्रम में पटना सचिवालय गोलीकांड हुआ था। भारत छोड़ो आंदोलन 1942 में शुरू होता है, है ना, 9 अगस्त 1942 ईस्वी को शुरू होता है। प्रस्ताव पारित हो गया था 8 अगस्त को, लेकिन 9 अगस्त 1942 को भारत छोड़ो आंदोलन पूरे भारत में शुरू होता है, जिसका व्यापक रूप बिहार में भी देखने को मिलता है। तो कहा जा रहा है कि इसमें पटना सचिवालय गोलीकांड कब हुआ था? इसी समय विद्यार्थी, सात विद्यार्थियों ने पटना के सचिवालय पर झंडा फहराने का प्रयास किया था।
जिसमें वहां का डीएसपी बशीर अहमद था, उसने गोली चलाने का हुक्म दे दिया था, जिसमें हमारे सात स्टूडेंट शहीद हो गए थे, सात छात्र शहीद हो गए थे। तो कहा जा रहा है कि यह गोलीकांड हुआ कब था? क्वेश्चन नंबर 29, देखिए इसका सही आंसर है 11 अगस्त को यह घटना हुई थी, 11 अगस्त 1942 को, ऑप्शन ए। मुजफ्फरपुर बम कांड के अभियुक्तों में किसे फांसी दी गई? क्वेश्चन नंबर 30, खुदीराम बोस को फांसी दी गई है ना, और प्रफुल्ल चाकी ने आत्महत्या कर ली थी, पुलिस से बचने के लिए इन्होंने आत्महत्या कर ली। बिहार में होम रूल आंदोलन के संस्थापक कौन थे? बिहार में होम रूल आंदोलन के संस्थापक कौन थे? देखिए होम रूल आंदोलन की जहां तक बात है तो 1916 ईस्वी में एनी बेसेंट के द्वारा शुरू किया गया था, है ना, एनी बेसेंट और तिलक के द्वारा शुरू किया गया था। कभी कभी प्रश्न ये भी पूछा जाता है कि सर्वप्रथम भारत में होम रूल आंदोलन की शुरुआत किसने की थी? तो तिलक ने भारत में सर्वप्रथम इस आंदोलन की शुरुआत की थी। इन्होंने अप्रैल 1916 में इस आंदोलन की शुरुआत की थी, जबकि एनी बेसेंट ने सितंबर 1916 में इसकी शुरुआत की थी। ठीक है, तो तिलक का नाम पहले आ जाता है। वही कहा जा रहा है कि बिहार में होम रूल आंदोलन के संस्थापक इनमें से कौन थे, बताइए। क्वेश्चन नंबर 31, इसका सही आंसर होगा मजहरुल हक। एनी बेसेंट बिहार के दौरा पर भी आती हैं, है ना, 1918 में आती हैं, पटना का दौरा करती हैं एनी बेसेंट, और मजहरुल हक ने इसकी स्थापना की थी बिहार में। निम्नांकित बिहारी नेताओं में से किसे 1914 में कांग्रेस द्वारा इंग्लैंड भेजे गए शिष्टमंडल का सदस्य बनाया गया था? कहा जा रहा है कि इनमें से कौन से बिहार के नेता हैं जिनको जब इंग्लैंड में कांग्रेस का शिष्टमंडल भेजा गया था, कुछ टीम भेजा गया था 1914 में, तो इनमें से वो भी थे। कौन थे बताइए? हसन इमाम, मजहरुल हक, राजेंद्र प्रसाद या सच्चिदानंद सिन्हा। क्वेश्चन नंबर 32, इसका सही आंसर होगा मजहरुल हक। मजहरुल हक। बिहार में खिलाफत आंदोलन का खिलाफत आंदोलन कब प्रारंभ हुआ, है ना, खिलाफत आंदोलन प्रारंभ कब हुआ? थोड़ा सा मिस्टेक है। खिलाफत आंदोलन बिहार में कब शुरू हुआ बाबू?
बताइए, 1918 में, 19 में या 1920 में या 1921 में? देखिए बाबू, इसका सही आंसर होगा 1919 में खिलाफत आंदोलन शुरू किया गया था। इसका नेतृत्व खिलाफत आंदोलन सर्वप्रथम अगर हम लोग बात करें तो खिलाफत आंदोलन आ, अगर हम बात करें तो इसका नेतृत्व अली बंधुओं ने किया था, मोहम्मद अली और शौकत अली ने। मोहम्मद अली और शौकत अली ने, मोहम्मद अली और शौकत अली के द्वारा खिलाफत आंदोलन सर्वप्रथम शुरू किया गया था। इस खिलाफत आंदोलन को गांधी जी ने एक अवसर के रूप में देखा था, हिंदू और मुस्लिम एकता के रूप में देखा था। तो इसमें गांधी जी का मेन हाथ था। गांधी जी ने हिंदू मुस्लिम एकता के रूप में इसको देखा था। फिर अबुल कलाम आजाद भी इसमें शामिल हुए। अबुल कलाम आजाद भी अबुल कलाम आजाद भी इसमें शामिल हुए थे। अच्छा, क्वेश्चन पूछा जाएगा कि किसके खिलाफ था ये आंदोलन, है ना? खिलाफत आंदोलन जो था ये किसके खिलाफ था? तो ये अंग्रेजों के खिलाफ था, ब्रिटेन के खिलाफ था। क्यों था? तुर्की विरोधी नीति के खिलाफ। तुर्की का, तुर्क का जो खलीफा था, खलीफा के पद से उसको हटा दिया गया था, इसलिए पूरे विश्व के मुसलमानों ने अंग्रेजों का विरोध किया था। क्योंकि तुर्क तुर्की का जो खलीफा था उसको धर्म गुरु, पूरे विश्व का इस्लाम धर्म का वो गुरु था, उसने जो कह दिया वो होता था और उसी को उसके पद से हटा दिया गया था, तो इसलिए विद्रोह किया गया था। ठीक है, आगे है कांग्रेस के 1912 के बांकीपुर अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की? बताइए। 1912 ईस्वी में पटना के बांकीपुर में कांग्रेस का अधिवेशन होता है, इसकी अध्यक्षता किसके द्वारा की गई थी? तो इसकी अध्यक्षता आर एन माधोलकर के द्वारा की गई थी। ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा। पटना स्वदेशी लीग की स्थापना हुई, बताइए। पटना स्वदेशी लीग की स्थापना हुई उन्नीस सौ उनतीस में, 1930 में, 1931 में या फिर 1932 में। क्वेश्चन नंबर 35, इसका सही आंसर होगा 1930 ईस्वी में। बिहार में मैजिक लालटेन का लेक्चर किस आंदोलन से संबंधित है? मैजिक लालटेन, बिहार में मैजिक लालटेन का लेक्चर किस आंदोलन से संबंधित है? देखिए इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी, सविनय अवज्ञा आंदोलन। अच्छा, सविनय अवज्ञा आंदोलन कब शुरू किया गया था? ये गांधी जी के द्वारा शुरू किया गया था और सविनय अवज्ञा आंदोलन दो बार शुरू किया गया था, ठीक है। 1930 ईस्वी में यह शुरू किया गया था जब गांधी जी ने नमक कर के विरुद्ध दांडी विद्रोह किया था, ठीक है, दांडी सत्याग्रह किया था। तो उस समय दांडी सत्याग्रह इंड होता है और तुरंत से 1930 ईस्वी में सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू कर दिया जाता है। सविनय अवज्ञा आंदोलन फिर बंद भी कर, कर दिया जाता है। हमें पता है कि 1931 में गांधी इरविन समझौता होता है, ठीक है, गांधी इरविन समझौता होता है। जब गांधी इरविन समझौता दिल्ली में होता है, या इसको दिल्ली समझौता के नाम से भी जाना जाता है, इरविन ने कहा था कि गांधी जी आप इसको रोक दीजिए, अपने इस आंदोलन को रोक दीजिए और जाइए गोलमेज सम्मेलन में शामिल होइए। तो द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में गांधी जी जाते हैं, इंग्लैंड में जाते हैं और शामिल होते हैं द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में। वहां पर भी बात नहीं बनी तो फिर ये वापस आ जाते हैं और फिर से पुनः ये सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू करते हैं। तो सविनय अवज्ञा आंदोलन दो बार शुरू किया गया था गांधी जी के द्वारा। बिहार में द्वैत शासन प्रारंभ होने के समय बिहार के गवर्नर बने, बताइए। क्वेश्चन नंबर 37, इसका सही आंसर होगा सत्येंद्र प्रसाद सिन्हा, ऑप्शन ए, है ना, सत्येंद्र प्रसाद सिन्हा। पहला भारतीय मंत्रिमंडल बिहार में संगठित हुआ। क्वेश्चन नंबर 38, बहुत कम लोग नजर आ रहे हैं। सेशन को शेयर कीजिए सबके साथ और लाइक भी कीजिए, शेयर कीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग आ सकें। बहुत ही महत्वपूर्ण क्लास है। पहला भारतीय मंत्रिमंडल बिहार में संगठित हुआ, 38। देखिए बाबू, इसका सही आंसर होगा 1 अप्रैल उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी को। अब इससे संबंधित और भी प्रश्न आएगा, किस टाइप से क्वेश्चन आता है वो थोड़ा हम देख लेते हैं। अखिल भारतीय मुस्लिम लीग का छब्बीसवां अधिवेशन, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा कि ये जो अधिवेशन है वो मुस्लिम लीग का है, ठीक है, 1938 में होता है। ये कहाँ संपन्न होता है बताइए? ये संपन्न होता है पटना में, ठीक है, पटना में संपन्न होता है दिसंबर 1938 में ये संपन्न होता है। बिहार के क्रांतिकारी नेता खुदीराम बोस के वकील कौन थे? खुदीराम बोस, हम हमें पता है कि मुजफ्फरपुर बम कांड से ये संबंधित थे खुदीराम बोस। इनके वकील कौन थे बाबू? कालिदास बसु। कालिदास बसु इनके वकील थे।
पटना में अनुशीलन समिति की शाखा स्थापित की थी। पटना में अनुशीलन समिति की शाखा स्थापित, देखिए बाबू इसका सही आंसर होगा सच सचिंद्रनाथ सान्याल ने की थी पटना में। अच्छा, अनुशीलन समिति की जहां बात आती है तो इसको किसने गठित किया था? 1902 ईस्वी में सर्वप्रथम इसका गठन किया गया था, हाँ, परमथनाथ मित्र के द्वारा, पी मित्र इनको कहते हैं। इनके द्वारा 1902 में सर्वप्रथम अनुशीलन समिति का गठन किया जाता है मार्च 1902 ईस्वी में। फिर ढाका अनुशीलन समिति की स्थापना की जाती है, ढाका अनुशीलन समिति, है ना। इसके बाद ढाका अनुशीलन समिति की भी स्थापना की जाती है। कब की जाती है? 1905 ईस्वी में। 1905 ईस्वी में इसकी शाखा स्थापित की जाती है ढाका में। पुलिन बिहार बिहारी दास के द्वारा यह हुआ था। पटना भवानी मंदिर की स्थापना किसने की थी? पटना भवानी मंदिर की स्थापना किसने की थी? सचिंद्रनाथ सान्याल, ऑप्शन बी। भागलपुर के सक्रिय क्रांतिकारी रेवती नाग का संबंध किस संगठन से था? रेवती नाग का संबंध किस संगठन से था? 43। देखिए बाबू इसका सही आंसर होगा अनुशीलन समिति। असत्य कथन का चयन कीजिए। लोटा विद्रोह मुजफ्फरपुर, नंगी हड़ताल छपरा, स्वराज कथा बाल मुकुंद वाजपेयी, सरहवेसी गुप्त क्रांतिकारी संगठन। देखिए बाबू यहाँ पर अगर देखा जाए तो लोटा विद्रोह क्या मुजफ्फरपुर में हुआ था? बिल्कुल सही है। ये लोटा विद्रोह 1856 ईस्वी में हुआ था। मुजफ्फरपुर में बंद कैदियों ने, जेल में बंद कैदियों ने ये लोटा विद्रोह कर दिया था। ये इसलिए किया था कि इनको पहले <clears throat> कैदियों को पीतल का लोटा दिया जाता था, बाद में उसके स्थान पर इनको मिट्टी का बर्तन दिया जाने लगा, ठीक है, तो इसलिए इन लोगों ने विद्रोह कर दिया था। तो इतिहास में इसको लोटा विद्रोह के नाम से जाना जाता है। नंगी हड़ताल क्या छपरा में हुई थी? देखिए छपरा में आपको बता दूं कि 1930 ईस्वी में जब गांधी जी की गिरफ्तारी होती है तो स्वदेशी आंदोलन, इस समय स्वदेशी का प्रचार किया जा रहा था, तो इसी क्रम में छपरा में बंद जो कैदी थे इन्होंने कह दिया कि हम भी स्वदेशी कपड़ा ही पहनेंगे और नहीं तो हम नंगे रहेंगे, तो इसी को नंगी हड़ताल कहा गया। यह भी ठीक है।
स्वराज कथा बाल मुकुंद वाजपेयी, ठीक है, क्या स्वराज कथा का प्रकाशन बाल मुकुंद वाजपेयी के द्वारा किया गया? बिल्कुल ठीक है। शहरवेसी गुप्त क्रांतिकारी संगठन था क्या? नहीं, शहरवेसी जो था ये कोई संगठन नहीं था, तो ऑप्शन डी जो है ये गलत है। चंपारण सत्याग्रह के बारे में असत्य कथन चुनना है। चंपारण सत्याग्रह के बारे में कौन गलत है? यह गांधी जी का भारत में पहला सत्याग्रह था 1917 में, बिल्कुल सही है। चंपारण के किसानों की दयनीय दशा की ओर गांधी जी का ध्यान राजकुमार शुक्ल ने आकर्षित किया, यह भी ठीक है, यह भी ठीक है। चंपारण में तीन कठिया नामक शोषणकारी प्रथा थी, है ना, मतलब कि 20 कट्ठे में तीन कट्ठे में नील की खेती करनी होती थी। तो बागान मालिकों द्वारा तनाव, शहरवेसी और अबाब के रूप में किसानों से अवैध वसूली की जाती थी, यह भी ठीक है। चंपारण सत्याग्रह के दौरान गांधी जी ने मिल मजदूरों की समस्या को भी ब्रिटिश सरकार के समक्ष जोरदार ढंग से उठाया, ये गलत है। मिल मजदूरों के लिए गांधी जी ने अहमदाबाद में आंदोलन किया था, ठीक है, अहमदाबाद में उन्नीस सौ, 1918 में यह आंदोलन किया था गांधी जी ने मिल मजदूर के लिए। इसमें बोनस को लेकर के, है ना, बोनस को लेकर के ये आंदोलन था और गांधी जी का अहमदाबाद में पहला भूख हड़ताल आंदोलन था, ठीक है। <clears throat> गांधी जी के चंपारण आंदोलन के समक्ष झुकते हुए सरकार ने किसानों की समस्या के अध्ययन के लिए किसकी अध्यक्षता में चंपारण एग्रेरियन कमेटी नियुक्त की थी? 46 F G Sly, option D. Mazharul Haq द्वारा पटना में स्थापित सदाकत आश्रम के लिए भूमि किसने दान में दिया था? सदाकत आश्रम की स्थापना पूछा जाता है आपसे, इसकी स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो इसकी स्थापना मजहरुल हक के द्वारा की गई थी, ठीक है, मजहरुल हक के द्वारा की गई थी। अब इसके लिए जमीन किसने दान में दिया था? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी खैरू मियां। मजहरुल हक द्वारा प्रकाशित समाचार पत्र का नाम बताइए। मजहरुल हक ने इनमें से किस समाचार पत्र का प्रकाशन किया है? दी मदरलैंड, है ना, दी मदरलैंड। Bihar प्रांतीय कांग्रेस कमेटी द्वारा कौमी सेवक दल की स्थापना कब की गई? कौमी सेवक दल यह किया गया था असहयोग आंदोलन के दौरान। इसकी स्थापना 1921 ईस्वी में की गई थी और इस समय असहयोग आंदोलन चल रहा था। नवंबर 1921 में इसकी स्थापना की गई थी, इसका गठन किया गया था और इस समय देश में असहयोग आंदोलन चल रहा था, गांधी जी के द्वारा चलाया जा रहा था।
1928 में पटना में साइमन कमीशन के बहिष्कार का नेतृत्व किसने किया, बताइए। कहा जा रहा है कि 1928 में पटना में साइमन कमीशन के बहिष्कार का नेतृत्व किसने किया था? क्वेश्चन नंबर 50, अनुग्रह नारायण सिंह ने। अनुग्रह नारायण सिंह। 1927 में साइमन कमीशन की नियुक्ति की गई थी 1919 की जांच के लिए। कौन, इसको सुमेलित कीजिए, इधर नाम है और कृति दिया हुआ है। आप लोगों को छोटा छोटा ये दिख रहा होगा, है ना। क्वेश्चन नंबर 51 देखिए बाबू, जयप्रकाश नारायण, इंडिया डिवाइडेड, ठीक है, इंडिया डिवाइडेड जयप्रकाश नारायण का है, ठीक है। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद हाई सोशलिज्म, ये ठीक है। सच्चिदानंद सिन्हा हिंदुस्तान स्टैंडर्ड्स, ठीक है, हिंदुस्तान स्टैंडर्ड्स। फणीश्वरनाथ रेणु मैला आंचल, मैला आंचल, ये मैला आंचल जो उपन्यास है ना, बहुत ही बेहतरीन उपन्यास है। एक बार कभी आप लोग पढ़ करके देखिए कुछ उपन्यास, ठीक है। मैला आंचल हो गया या फिर प्रेमचंद जी का गोदान हो गया, ये सब उपन्यास बहुत ही बेहतरीन है। <clears throat> श्री बैकुंठ शुक्ल को किस कांड के लिए फांसी की सजा दी गई थी? श्री बैकुंठ शुक्ल को किस कांड के लिए फांसी की सजा दी गई थी? 52। इसका सही आंसर होगा फणींद्र घोष हत्याकांड के लिए। बिहार में अमद अंजुमन ए हिंद नामक संस्था के संस्थापक कौन थे? अच्छा, पिछले क्वेश्चन में मिस्टेक हो रहा है क्या? एक मिनट आते हैं, कहाँ है? अच्छा, राजेंद्र प्रसाद का है, है ना। एक मिनट, इंडिया डिवाइडेड जो है और राजेंद्र प्रसाद का, इंडिया डिवाइडेड राजेंद्र प्रसाद। हाँ, थैंक यू करेक्शन के लिए।
Bihar में अमद अंतुमन ए हिंद नामक संस्था के संस्थापक कौन थे? 53 मुंशी प्यारेलाल। दरभंगा में बंग भंग आंदोलन के दौरान राखी बंधन दिवस मनाया गया। देखिए क्वेश्चन जिसमें बड़ा है ना वो बिल्कुल छोटा छोटा सा हो गया फॉन्ट, उस टाइप के क्वेश्चन में अब की बार से इंग्लिश नहीं रखेंगे, ठीक है, ताकि आप लोगों को बड़ा बड़ा नजर आए। देखिए बंग भंग आंदोलन जो था ये बंगाल विभाजन के विरुद्ध में शुरू किया गया था। बंगाल विभाजन कर्जन के द्वारा किया गया था, है ना। और इसी के बाद जो है स्वदेशी आंदोलन, स्वदेशी आंदोलन बंगाल में शुरू किया गया था। लोगों ने शोक दिवस मनाया था, एक दूसरे के कलाई पर राखी बांधी थी। तो वही कहा जा रहा है कि राखी बंधन दिवस मनाया गया था दरभंगा में कब? 54। इसका सही आंसर होगा 16 अक्टूबर 1905 ईस्वी को। Bihar प्रांतीय सम्मेलन का पहला अधिवेशन 1908 में कहाँ हुआ? Bihar प्रांतीय सम्मेलन का पहला अधिवेशन 1908 में कहाँ हुआ था? क्वेश्चन नंबर 55। इसका सही आंसर होगा पटना में हुआ था। कब हुआ था? 1908 में। भारत में कांग्रेस का एक प्रतिनिधित्व मंडल 1914 में इंग्लैंड भेजे गए, इसमें शामिल दो बिहारी नेता। अभी जस्ट हमने इस प्रश्न को किया है, है ना। देखिए इसका सही आंसर होगा मजहरुल हक और ब्रजकिशोर प्रसाद सिन्हा। Bihar में होम रूल आंदोलन के संस्थापक थे। Bihar में होम रूल आंदोलन के संस्थापक थे। क्वेश्चन नंबर 57 मजहरुल हक। पंडित जवाहरलाल नेहरू ने कांग्रेस के किस अधिवेशन में सर्वप्रथम भाग लिया था? नेहरू जी ने किस अधिवेशन में भाग लिया था? तो बांकीपुर में, बांकीपुर पटना में। अच्छा, अभी जस्ट इसके बारे में हमने चर्चा की है, बताइए तो कि बांकीपुर पटना में जो कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था वो कब हुआ था और किसके नेतृत्व में हुआ था? जल्दी से बताइए।
पटना होम रूल लीग के किस नेता ने विजयदशमी के दिन भारत माता की पूजा प्रारंभ करने का विचार रखा था? 59 रामपूरन चंद्र। कांग्रेस समाजवादी पार्टी का 1934 में प्रथम अधिवेशन कहाँ हुआ था? कांग्रेस समाजवादी पार्टी का 1934 ईस्वी में पहला अधिवेशन कहाँ हुआ था? देखिए 1934 में पहला अधिवेशन पटना में हुआ था, ठीक है, नरेंद्र देव के नेतृत्व में, आचार्य नरेंद्र देव के नेतृत्व में। प्लासी का युद्ध सत्रह सौ सत्तावन के बाद बिहार का उपनवाब कौन बना था? प्लासी का जो युद्ध हुआ था सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में, उसके बाद बिहार का उपनवाब किसको बनाया गया था? तो मीरन को बनाया गया था। जल्दी से बताइए तो कि प्लासी का युद्ध जो लड़ा गया था वो किसके किसके बीच लड़ा गया था? ऐसा कहा जाता है कि पहला निर्णायक युद्ध था अंग्रेजों का प्लासी का युद्ध, लेकिन प्लासी के युद्ध के बाद जो बक्सर का युद्ध होता है, बक्सर युद्ध के बाद अंग्रेज पूर्ण रूप से भारत पर अधिकार कर लेते हैं। द्वैत शासन भी यहाँ से शुरू कर दिया था इन्होंने। मीर कासिम ने अपनी राजधानी मुर्शिदाबाद से हटाकर मुंगेर क्यों लेकर के गया था? शुरू में ही हम इसकी चर्चा कर चुके हैं, बताइए। इसका सही आंसर होगा अंग्रेजी, अंग्रेजों के हस्तक्षेप से मुक्त रहने के उद्देश्य से। पटना के पहले अंग्रेज मजिस्ट्रेट कौन थे? क्वेश्चन नंबर 63, बताइए। पटना के पहले अंग्रेज मजिस्ट्रेट कौन थे? इसका सही आंसर होगा चार्ल्स फ्रांसिस ग्रांट। देखिए आज रात को 10 बजे ज्योग्राफी का क्वेश्चन होगा, इंडियन ज्योग्राफी का, ठीक है। लगभग डेढ़ सौ से ज़्यादा प्रश्नों को ही हम लोग करेंगे, डेढ़ सौ से दो सौ प्रश्नों को आज हम लोग इंडियन ज्योग्राफी के प्रश्नों को करने वाले हैं। तो आज रात को 10 बजे ज़्यादा से ज़्यादा लोग भाग लीजिएगा क्लास में। मीर कासिम ने कहा बंदूक को एक तोपों की कहा बंदूक एवं तोपों की कारखाना की स्थापना की थी? मुंगेर में। अभी जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया इसने राजधानी मुंगेर बदल दिया था और यहीं पर बंदूक तोप ये सब बनाने का कारखाना भी मीर कासिम ने स्थापित किया था, ठीक है। इसके बाद इसने बक्सर युद्ध किया था जिसमें इसकी पराजय हुई थी। बक्सर का युद्ध हुआ 65, बक्सर का युद्ध हुआ क्वेश्चन नंबर 65।
देखिए इसका सही जो आंसर होगा, हाँ मुंगेर सिगरेट फैक्ट्री के लिए फेमस है, लेकिन वहाँ पर बिल्कुल सिगरेट फैक्ट्री और तंबाकू ये सब का मुंगेर में ही है। बंदूक बनाने का कारखाना वहीं पर, और अभी भी शायद बहुत सारे हथियार बंदूक ये सब वहाँ पर मुंगेर में बनाए जाते हैं, है ना। तो देखिए बक्सर का युद्ध हुआ था बाबू 23 जून को हुआ था ना, 23 जून 1764 ईस्वी को हुआ था, है ना। 23 जून 1764 को, है ना। जगदीशपुर में किसने बंदूकें एवं गोला बारूद बनाने का एक कारखाना स्थापित किया था? अच्छा, पिछला क्वेश्चन में गलत हो रहा है, एक मिनट। बक्सर का युद्ध, सॉरी, हाँ यहाँ पे गलती हो रहा है। प्लासी का युद्ध 22 अक्टूबर को हुआ था बाबू, 22 अक्टूबर 1764 को हुआ था, जून में नहीं हुआ था, 22 अक्टूबर को हुआ था, ठीक है। और यहाँ पे कंफ्यूजन थोड़ा सा हो गया था, इसलिए 22 अक्टूबर यहाँ तो ऑप्शन में कोई है नहीं। क्वेश्चन नंबर 66, kuwar singh. जगदीशपुर में अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में किसके नेतृत्व में समानांतर सरकार की स्थापना की गई थी? 22 अक्टूबर पिछले क्वेश्चन में था। हाँ, प्लासी का जो युद्ध था और बक्सर के युद्ध में कंफ्यूज होकर के कर दिए, है ना।
हाँ, बहुत गलत पढ़ाते हैं। देखिए, मेरा जो क्वेश्चन अगर 150 होता है तो उसमें से 148 क्वेश्चन मेरा गलत होता है, इसलिए इससे थोड़ा सा आप लोग अवेयर रहिए, मत पढ़िए, ठीक है। 67 अमर सिंह। अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के दौरान बिहार में कहाँ के लोगों को आभास हुआ कि मानो देश से सरकारी प्रशासन समाप्त हो चुका है? बताइए। क्वेश्चन नंबर 68, देखिए बाबू, इसका सही आंसर होगा तिरहुत। बिहार में अठारह सौ सत्तावन में मोहम्मद हुसैन खां के नेतृत्व में विद्रोह हुआ था, किस क्षेत्र में हुआ था? क्वेश्चन नंबर 69, चंपारण, सॉरी चंपारण नहीं, छपरा, ठीक है, छपरा। भारत में बहावी आंदोलन आरंभ किया, भारत में बहावी आंदोलन आरंभ किया। एक आध क्वेश्चन में अगर कंफ्यूज करके गलत हो जाए ना तो फिर और क्वेश्चन गलत होने लगता है, अगर आप लोग ज़्यादा कमेंट करेंगे तो। चलिए क्वेश्चन नंबर 70, सैयद अहमद ने असहयोग आंदोलन में भागलपुर जिला में काफ़ी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। असहयोग आंदोलन में भागलपुर जिला, अभी हम लोगों ने देखा कि अगस्त 1920 में असहयोग आंदोलन शुरू किया गया था। भागलपुर में किसने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी? दीप नारायण सिंह ने, ठीक है, दीप नारायण सिंह ने। बिहार में किस आंदोलन के समय मुठिया प्रथा चालू की गई थी? घर घर जाकर के और मुट्ठी भर अनाज लिया जाता था, बताइए। 72 असहयोग आंदोलन के दौरान।
बिहार के गवर्नर लॉर्ड सिन्हा ने गवर्नर पद से इस्तीफा किस आंदोलन के दौरान दिया था? 73, क्वेश्चन नंबर 73, असहयोग आंदोलन के दौरान। बिहार में पटना के बिहटा में किसान सभा की स्थापना स्वामी सहजानंद सरस्वती ने कब की? कहा जा रहा है बिहटा में, ध्यान दीजिएगा, किसान सभा की स्थापना किसने की? स्वामी सहजानंद सरस्वती ने। एक ही प्रश्न में बहुत कुछ लिखा हुआ है, प्रश्न में ही बहुत कुछ लिखा हुआ है। कहाँ स्थापना की किसान सभा की स्थापना? बिहटा में स्वामी सहजानंद सरस्वती ने कब की? तो 4 मार्च 1928 को। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। 29-30 अगस्त 1934 ईस्वी में गया में आयोजित द्वितीय बिहार प्रांतीय किसान सम्मेलन की अध्यक्षता किसने की? क्वेश्चन नंबर 75, पुरुषोत्तम दास टंडन ने। ठीक है, पुरुषोत्तम दास टंडन। बिहार प्रांतीय कांग्रेस कमेटी ने किसकी अध्यक्षता में एक किसान जांच समिति की स्थापना की थी? देखिए, मार्केट में आप लोग अगर बिहार जीके का बुक खरीदने जाएंगे ना, तो इतना सारा बुक है बिहार जीके का, लेकिन सारा का सारा बुक जो है वो बिल्कुल कचरा टाइप का है। ठीक है, उसमें हर बुक में आपको लगभग 20 से 25% आप लोगों को एरर मिलेगा, 20 से 25% गलतियां आप लोगों को मिलेंगी। चाहे आप लोग क्राउन को बोलते हो, चाहे केबीसी नैनो को बोलते हो, या कोई भी बुक आप लोग खरीदते हैं, सबसे कम एरर वाला जो पुस्तक है ना, एक बार उठा करके आप लोग देखिएगा, वो है लूसेंट का। दिया तो बहुत कम है उसमें, लेकिन काम की चीज़ें ही इसमें दी हुई हैं। पीटी के लिए ठीक ठाक किताब है ये, ठीक है, लूसेंट का बहुत कम एरर लूसेंट में है। बाकी ये जो केबीसी नैनो है या क्राउन है या जो किताबें हैं बिल्कुल फालतू सी हैं। निम्न में से कौन किसान नेता नहीं थे? कौन किसान नेता नहीं थे? 77 सूर्यनाथ चौबे। स्वामी सहजानंद सरस्वती भी थे, यदुनंद शर्मा भी किसान नेता ही थे, गंगाशरण सिन्हा भी थे, लेकिन सूर्यनाथ चौबे किसान नेता नहीं थे। बिहार सोशलिस्ट पार्टी के प्रथम अध्यक्ष थे। बिहार सोशलिस्ट पार्टी के प्रथम अध्यक्ष थे क्वेश्चन नंबर 78, देखिए इसका सही आंसर होगा आचार्य नरेंद्र देव। बिहार के गया में किसान आंदोलन को निम्न में से किसने जागृत किया था? गया में कहा जा रहा है किसान आंदोलन को किसने जागृत किया था? रामानंद मिश्रा, यदुनंदन शर्मा, मुन्नू गोंड या चिंटू पान। का सही आंसर होगा यदुनंद शर्मा। ये किसान नेता थे, है ना। यदुनंद शर्मा थे, कार्यानंद शर्मा थे और इन्हीं के नेतृत्व में बड़हिया ताल आंदोलन भी हुआ था। बड़हिया ताल आंदोलन। बिहार में 1928 में हुए सर्वदलीय सम्मेलन की अध्यक्षता किसने की, जिसमें बिहार में साइमन कमीशन का पूर्ण बहिष्कार का निर्णय लिया गया था? क्वेश्चन नंबर 80। वीडियो को शेयर कीजिए और लाइक भी करते जाइए। इसका सही आंसर होगा सर अली इमाम, है ना, सर अली इमाम। बिहार में नमक सत्याग्रह सर्वप्रथम कहाँ शुरू हुआ था? देखिए बिहार में चूंकि यहाँ पर नमक आंदोलन के लिए तो समुद्र की ज़रूरत थी, सागर की ज़रूरत थी, और यहाँ पर कोई समुद्र तट था नहीं बिहार में, तो लोग कहाँ जाए नमक बनाने? तो लोगों ने नमकीन मिट्टी से ही, है ना, नमकीन मिट्टी से ही बिहार में नमक बना दिया था। नमकीन मिट्टी को पानी में घोल करके फिर उसको उबाल करके और नमक बना दिया था और नमक कानून को तोड़ा था। इसका सही आंसर होगा चंपारण और सारण। वैसे नखासपिंड को भी जगह बनाया गया था जो पटना में है, आ, नमक कानून भंग करने के लिए। भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान फुलेना प्रसाद श्रीवास्तव की मृत्यु झंडा फहराने के क्रम में पुलिस की गोली से कहाँ हुई थी? देखिए भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान 1942 ईस्वी में बिहार जो है, बिहार में बहुत व्यापक आंदोलन रूप ले लिया था भारत छोड़ो आंदोलन, ठीक है। और इसमें बहुत सारे पुलिस स्टेशन पर लोगों ने झंडा फहराने का प्रयास किया था। उसी में से एक थे फुलेना प्रसाद श्रीवास्तव, इन्होंने भी झंडा फहराने का प्रयास किया था पुलिस स्टेशन पर। तो सिवान के पुलिस स्टेशन पर इन्होंने झंडा फहराने का प्रयास किया था, जिसमें पुलिस की गोली से ये शहीद हो गए थे, मारे गए थे। बिहार के लिए गठित आजाद परिषद के संयोजक थे। बिहार के लिए गठित आजाद परिषद के संयोजक थे इसका सही आंसर होगा सूरज नारायण सिंह, ऑप्शन ए। आजाद दस्ता नहीं है, ध्यान दीजिएगा। बिहार के फॉरवर्ड ब्लॉक के नेता कौन थे? बिहार के फॉरवर्ड ब्लॉक के नेता कौन थे? क्वेश्चन नंबर 84, शीलभद्र याजी। ठीक है, शीलभद्र याजी बिहार से फॉरवर्ड ब्लॉक के नेता थे। सुभाष चंद्र बोस के द्वारा फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की जाती है। मुस्लिम लीग की प्रत्यक्ष कार्यवाही दिवस की घोषणा के बाद बिहार में पूर्ण हड़ताल हुई थी। अच्छा, क्वेश्चन ये भी पूछा जाता है कि मुस्लिम लीग ने कब प्रत्यक्ष कार्यवाही दिवस मनाया था? तो 16 अगस्त 1946 को, 16 अगस्त 1946 को इन्होंने प्रत्यक्ष कार्यवाही दिवस मनाया था। तो बिहार में पूर्ण हड़ताल कब हुई थी? क्वेश्चन नंबर 85, इसी दिन हुआ था 16 अगस्त 1946 को। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा, सही आंसर होगा। भारत में सबसे पहले कहाँ छात्र संगठन का सम्मेलन का गठन हुआ था? महाराष्ट्र में, उत्तर प्रदेश में, बिहार में या मध्य प्रदेश में? का सही आंसर होगा ऑप्शन सी, बिहार में। पटना के अंतिम मुख्य बहावी नेता थे 87। पटना के अंतिम मुख्य बहावी नेता थे अहमदुल्ला। बिहार में 1921 में स्वराज सभा की स्थापना हुई। बिहार में 1921 ईस्वी में स्वराज सभा की स्थापना कहाँ हुई थी? गया में ना। स्वराज सभा की स्थापना 1921 में गया में की गई थी। भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान किसने सरकारी नीति के विरोध में महाधिवक्ता के पद से त्यागपत्र दे दिया? 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान, इसको अगस्त क्रांति के नाम से भी जाना जाता है, कहा जा रहा है कि कौन था जिसने महाधिवक्ता एडवोकेट जनरल के पद से त्यागपत्र दे दिया था? तो इनका नाम था राम दयालु सिंह, ऑप्शन ए राम दयालु सिंह। सारण कब आपराधिक जिला घोषित हुआ था? सारण को कब आपराधिक जिला घोषित किया गया था? तो भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान ही ना, भारत छोड़ो आंदोलन। भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान ही 1942 ईस्वी में सारण को आपराधिक जिला घोषित किया गया था। 9 नवंबर 1942 ईस्वी को जयप्रकाश नारायण के साथ कौन कौन से लोग हजारीबाग जेल से भाग निकले थे, बताइए। देखिए, भारत छोड़ो आंदोलन चल रहा था भारत में, है ना, और उसी समय जयप्रकाश नारायण हजारीबाग के जेल से फरार हो गए थे। इनके साथ इनके कुछ और भी साथी फरार हुए थे। ये कौन कौन थे? योगेंद्र शुक्ल, सूरज नारायण, शालिग्राम सिंह, रामानंद मिश्र और गुलाब विश्वनाथ। तो ये लोग फरार हो गए थे। बिहार द्वारा मंत्रिमंडल के गठन से इनकार करने पर 1937 में बिहार में किसके नेतृत्व में अंतरिम मंत्रिमंडल बना था? 92 मोहम्मद यूनुस के नेतृत्व में बना था और पहले बिहार के प्रधानमंत्री इनको कहा जाता है। उस समय प्रधानमंत्री कहा जाता था पद को, ठीक है, और मोहम्मद यूनुस को पहला प्रधानमंत्री बनाया गया था। इसके बाद प्रथम मुख्यमंत्री जो बने थे मोहम्मद यूनुस के बाद, जब इन्होंने इस्तीफा दे दिया था, हट गए थे, तो श्री कृष्ण सिंह पहले मुख्यमंत्री बने थे। यूथ लीग और तूफानी जत्था का गठन किसके द्वारा किया गया था? कहा जा रहा है कि यूथ लीग और तूफानी जत्था का गठन किसके द्वारा किया गया था? 93 समाजवादियों के द्वारा। 1921 में पटना में स्थापित बिहार राष्ट्रीय महाविद्यालय का उद्घाटन किसने किया था? क्वेश्चन नंबर 94, इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी महात्मा गांधी। ठीक है, महात्मा गांधी। देखिए आप लोग EDU Sol ऐप को इंस्टॉल जरूर कीजिएगा और दो टेस्ट यहाँ पर लगाइए, बिल्कुल फ्री में मिल रहा है। बिहार राष्ट्रीय महाविद्यालय के प्राचार्य पद पर निम्न में से किन की नियुक्ति हुई थी? क्वेश्चन नंबर 95 डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की, है ना, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की। असहयोग आंदोलन के दौरान प्रिंस ऑफ वेल्स की पटना यात्रा कब हुई थी? इसका काफी विरोध किया गया था पटना में, जहां जहां पर भी गया था इसका काले झंडे से स्वागत किया गया था।
बाईस तेईस दिसंबर 1921 को। श्री राजेंद्र प्रसाद निम्न में से किस नगरपालिका के चेयरमैन निर्वाचित हुए? 97 पटना के। जयप्रकाश नारायण अपने जीवन के अंतिम चरण में किससे जुड़े रहे? जयप्रकाश नारायण के बारे में पूछा जा रहा है, अपने जीवन के अंतिम चरण में किससे जुड़े रहे? क्वेश्चन नंबर 98 सर्वोदय आंदोलन से। ठीक है, सर्वोदय आंदोलन। अभी Bihar ही ऐसा प्रांत है जो हमें रास्ता दिखा सकता है और हमारे लिए उदाहरण बन सकता है। यह कथन गांधी जी ने कब दिया था? गांधी जी का कथन है ये, कब का कथन है गांधी जी का? इसका सही आंसर होगा 1941 में Bihar शरीफ में सांप्रदायिक दंगे के समय। Bihar में व्यक्तिगत सत्याग्रह के प्रथम सत्याग्रही कौन थे? Bihar में कहा जा रहा है। देखिए, व्यक्तिगत सत्याग्रह 1940 में शुरू हुआ था, 17 अक्टूबर 1940 को शुरू किया गया था। और कभी-कभी पूछा जाता है कि पहले सत्याग्रही कौन थे, तो विनोबा भावे थे, है ना। विनोबा भावे पहले सत्याग्रही थे। नेहरू जो थे ये दूसरे सत्याग्रही थे, ठीक है। तीसरे सत्याग्रही ब्रह्मदत्त थे, ब्रह्मदत्त थे तीसरे सत्याग्रही। अब आपसे यहाँ पर पूछा जा रहा है Bihar में व्यक्तिगत सत्याग्रह के प्रथम सत्याग्रही कौन थे, तो doctor Shri Krishna Singh, option D. Bharat छोड़ो आंदोलन के दौरान किसने सरकारी नीति के विरोध में महाधिवक्ता के पद से त्यागपत्र दे दिया? भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान किसने सरकारी नीति के विरोध में महाधिवक्ता के पद से त्यागपत्र दे दिया था? क्वेश्चन नंबर 101, बलदेव सहाय इनका नाम था, ऑप्शन बी बलदेव सहाय ने। भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान 9 अगस्त को गिरफ्तार डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को किस जेल में रखा गया था? देखिए, जो भी शीर्ष नेता थे उन सबको 8 अगस्त के दिन ही गिरफ्तार कर लिया गया था, गांधी जी सहित सभी शीर्ष नेता को। उसमें से राजेंद्र प्रसाद को भी गिरफ्तार करके जेल में रखा गया था। किस जेल में रखा गया था? बांकीपुर जेल में इनको रखा गया था। पटना का चर्चित सचिवालय गोलीकांड कब हुआ था? पटना का चर्चित सचिवालय गोलीकांड कब हुआ? अभी जस्ट हम लोगों ने देखा है ना, 11 अगस्त 1942 को हुआ था।
सिवान थाने पर झंडा फहराने के प्रयास में अगस्त क्रांति के दौरान शहीद व्यक्ति का नाम क्या है? क्वेश्चन नंबर एक सौ चार, कुलेना प्रसाद श्रीवास्तव। ठीक है, कुलेना प्रसाद श्रीवास्तव। ये क्वेश्चन भी थोड़ा सा अधूरा है, इसको स्किप करना पड़ेगा क्योंकि कूट की सहायता से आंसर चुनना है, है ना, इसको स्किप करना पड़ेगा। जयप्रकाश नारायण द्वारा नेपाल में गठित आजाद दस्ते के मुख्य प्रशिक्षक थे। देखिए सबसे पहला क्वेश्चन तो ये पूछा जाता है आपसे कि आजाद दस्ते का गठन किसके द्वारा किया गया था? तो आजाद दस्ते का गठन जयप्रकाश नारायण के द्वारा किया गया था नेपाल में, और इसके तहत जयप्रकाश नारायण जो है वो युवाओं को प्रशिक्षण देते थे छापा मार युद्ध का, ठीक है, या गुरिल्ला युद्ध, छापा मार युद्ध या इसी को गुरिल्ला युद्ध कहते हैं, इस युद्ध का ट्रेनिंग देते थे। देखिए इसका सही आंसर होगा नित्यानंद सिंह, और शिक्षक थे नित्यानंद सिंह। सियाराम ब्रह्मचारी दल कब सक्रिय था? सियाराम ब्रह्मचारी दल कब सक्रिय था? क्वेश्चन नंबर 107, इसका सही आंसर होगा अगस्त क्रांति, मतलब इसी को भारत छोड़ो आंदोलन कहा जाता है, है ना, भारत छोड़ो आंदोलन, क्योंकि ये शुरू हुआ था अगस्त में, है ना, 9 अगस्त के दिन ये शुरू हुआ था, तो इसीलिए इसको अगस्त क्रांति के नाम से भी जाना जाता है। बिहार के किस स्थान के युवकों ने ब्रिटिश शासन का मुकाबला करने के लिए ध्रुव दल की स्थापना की थी? बिहार के किस स्थान के युवकों ने ब्रिटिश शासन का मुकाबला करने के लिए ध्रुव दल की स्थापना की? कटिहार। भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान किस प्रमंडल में लगभग दो महीनों तक जनता का शासन रहा था? दो महीनों तक लगभग जनता का शासन रहा था। इसका सही आंसर होगा तिरहुत। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की बहन थी। क्वेश्चन नंबर 110, भगवती देवी। फराजी आंदोलन के विरोध में अठारह सौ तिरानवे में ढाका में तायूनी आंदोलन किसने चलाया था? फराजी आंदोलन के विरोध में अठारह सौ तिरानवे में ढाका में तायूनी आंदोलन किसने चलाया था? जौनपुर के करामत अली ने। ठीक है। भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान निम्न में से किसने पुलिस थाने को जला दिया था? किसने पुलिस थाने को जलाया था भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान?
112 जगलाल चौधरी ने। ठीक है, जयप्रकाश नारायण की पत्नी का नाम बताइए। क्वेश्चन नंबर 113 प्रभावती देवी। भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान उत्तरी Bihar नेपाल की सीमा पर किसने छापा मार संघर्ष का नेतृत्व किया? भारत छोड़ो आंदोलन से ही बहुत सारे क्वेश्चन आ रहे हैं, इसीलिए एक्सप्लेन नहीं भी कर रहा हूं, तो आप लोग आराम से कर सकते हैं। देखिए इसका सही आंसर होगा जयप्रकाश नारायण, अभी जस्ट देखा। प्रभावती देवी किस क्षेत्र की स्वतंत्रता सेनानी थी? पटना से, है ना। देश के किस राज्य में सबसे पहले जमींदारी उन्मूलन कानून बना? जमींदारी को खत्म करने के लिए जमींदारी उन्मूलन कानून बनाया गया था। Bihar में, महाराष्ट्र में, पश्चिम बंगाल या मध्य प्रदेश? 116 Bihar में, है ना। इंग्लिश में ट्रांसलेट गलत हो जाता है। Bihar. swami sahjnand द्वारा कहाँ के किसान आंदोलन का नेतृत्व किया गया था? कहाँ के किसान आंदोलन का नेतृत्व किया गया था? दरभंगा, वैशाली, सारण या गया? देखिए इसका सही आंसर होगा दरभंगा। किसान समाचार के संस्थापक निम्न में से कौन थे? 118 स्वामी विद्यानंद। स्वामी विद्यानंद। स्वामी विद्यानंद ने दरभंगा के क्षेत्र से दरभंगा महाराज का इन्होंने विरोध किया था और किसान समाचार पत्र का की स्थापना की थी। नवंबर 1936 में बीहपुर में प्रांतीय किसान सभा का एक अधिवेशन हुआ जिसकी अध्यक्षता की थी। क्वेश्चन नंबर 119 जयप्रकाश नारायण और swami sahjnand ने। अप्रैल उन्नीस सौ उनचालीस में अखिल भारतीय किसान सम्मेलन का वार्षिक अधिवेशन आयोजित किया गया था। देखिए सबसे पहले तो याद रखना है कि अखिल भारतीय किसान सम्मेलन जो हुआ था इसकी स्थापना जो हुई थी अखिल भारतीय किसान सभा की, इसकी स्थापना 1936 में हुई थी, ठीक है, और लखनऊ में हुई थी, लखनऊ में।
तो यहाँ पर कहा जा रहा है कि वार्षिक उन्नीस सौ उनचालीस में इसका अधिवेशन जो हुआ था वो कहाँ हुआ था? ये हुआ था गया में। बिहार में पटना के बिहटा में किसान सभा की स्थापना स्वामी सहजानंद सरस्वती ने कब की? बिहार में पटना के बिहटा में किसान सभा की स्थापना स्वामी सहजानंद सरस्वती ने कब की? 4 मार्च 1928 को, ठीक है, 4 मार्च 1928 को। मुंगेर में 1922-23 में किसकी अध्यक्षता में किसान सभा स्थापित हुई? 122, इसका सही आंसर होगा शाह मोहम्मद जुबैर। बिहार प्रांतीय किसान सभा का गठन किस वर्ष हुआ? तो 23। बिहार प्रांतीय किसान सभा है, ध्यान दीजिएगा, मार्च उन्नीस सौ उनतीस में। बिहार प्रांतीय किसान सभा के पहले अध्यक्ष कौन थे? स्वामी सहजानंद। बिहार के किस जिला में नहर शुल्क के विरोध में आंदोलन हुआ था? बिहार के किस जिले में नहर शुल्क के विरोध में आंदोलन हुआ था? 125, शाहाबाद में, है ना, शाहाबाद में। 29-30 अगस्त 1934 को गया में आयोजित द्वितीय बिहार प्रांतीय किसान सम्मेलन की अध्यक्षता किसने की थी? तो इसकी अध्यक्षता की गई थी पुरुषोत्तम दास टंडन के द्वारा, पुरुषोत्तम दास टंडन। नवंबर 1935 में हाजीपुर में आयोजित तृतीय बिहार प्रांतीय किसान सम्मेलन की अध्यक्षता किसके द्वारा की गई थी? राइट आंसर होगा स्वामी सहजानंद। बिहार प्रांतीय कांग्रेस कमेटी ने किसकी अध्यक्षता में किसान जांच समिति की स्थापना की थी? क्वेश्चन नंबर 128, राजेंद्र प्रसाद। बिहार के बिहार केसरी नाम से किसे जाना जाता है? बिहार केसरी के नाम से किनको जाना जाता है? एक सौ उनतीस, श्री कृष्ण सिंह को ना। बेगूसराय में चौकीदारी कर के विरुद्ध आंदोलन एक हिस्सा था। बेगूसराय में चौकीदारी कर के विरुद्ध आंदोलन एक हिस्सा था सविनय अवज्ञा आंदोलन का, ठीक है।
अंग्रेजी शासनकाल में भारत का कौन सा क्षेत्र अफीम उत्पादन के लिए प्रसिद्ध था? 131 Bihar. Bihar में नमक सत्याग्रह 15 अप्रैल को किस जिले में नमकीन मिट्टी से नमक बनाकर आरंभ किया गया था? कहाँ पर नमकीन मिट्टी से नमक बना करके और नमक सत्याग्रह Bihar में शुरू किया गया था? अभी जस्ट हमने किया चंपारण और सारण में, है ना, चंपारण और सारण। बॉयज एसोसिएशन की स्थापना हुई, बॉयज एसोसिएशन की स्थापना हुई दरभंगा में, ऑप्शन ए दरभंगा। स्वतंत्रता पूर्व Bihar में निम्नलिखित में से एक वर्चस्वशाली वर्चस्व वाली जाति नहीं थी, कुर्मी, ऑप्शन डी। मगध तथा अंग महाजनपद को कौन सी नदी पृथक करती है? मगध तथा अंग महाजनपद को, ये नदी से क्वेश्चन आ गया इसमें हिस्ट्री में। मगध और अंग महाजनपद को चंपा नदी अलग करती है, ठीक है। अंग की राजधानी ही थी चंपा। इनमें से कौन Bihar me kisan आंदोलन से जुड़े थे? इनमें से कौन Bihar me kisan आंदोलन से जुड़े थे? वीडियो को लाइक और शेयर करते जाइए, लाइक शेयर में कोई कमी नहीं। राजेंद्र प्रसाद, राजेंद्र प्रसाद। 1902 में सिताब दियारा में किनका जन्म हुआ? सिताब दियारा में किनका जन्म हुआ 1902 ईस्वी में? इसका सही आंसर होगा जयप्रकाश नारायण का। 1921 ईस्वी में गांधी जी ने पटना में उद्घाटन किया था 138 Bihar विद्यापीठ का। 1930 और 31 के मध्य बरही कांग्रेस ने मुंगेर जिले में सफलतापूर्वक अंग्रेजी हुकूमत को नाकाम कर दिया था। यह सविनय अवज्ञा आंदोलन का एक हिस्सा था। एक सौ उनचालीस मुंगेर। 1830 के दशक में पटना नगर केंद्र था। 1830 के दशक में पटना नगर केंद्र था। सन्यासी विद्रोह का, गोदखारी विद्रोह का, मुंडा विद्रोह का या बहावी विद्रोह का? ठीक है, सही आंसर होगा बहावी आंदोलन का। चंपारण आंदोलन की समाप्ति के बाद गांधी जी ने किसे अपने मोतिहारी के कार्यालय का कार्यभार सौंपकर वापस लौट गए थे? जनकधारी प्रसाद को, है ना। जनकधारी प्रसाद को सारा कुछ सौंप करके और ये फिर वापस चले गए थे। बायकॉट और स्वदेशी आंदोलन के समर्थन में किस स्थान में गोल्डन लीग नामक संस्था का संस्था की स्थापना हुई थी? 142 देवघर में। यदि नील की खेती करने से छूट चाहते तो नील के किसानों को कौन सा क्षतिपूर्ति कर देना पड़ता था? तवान देना पड़ता था, है ना। अगर आप नील की खेती नहीं करना चाहते थे तो आपको तवान नामक एक कर आपको एक ही बार देना पड़ता था, ठीक है, तवान। तो ये था महत्वपूर्ण प्रश्न, उम्मीद करता हूँ रिवीजन हुआ होगा। देखिए ये जो क्लासेस आते हैं जिसमें डेढ़ सौ दो सौ क्वेश्चन रहेंगे उसमें ज़्यादा एक्सप्लेनेशन नहीं होगा, क्योंकि अगर ज़्यादा एक्सप्लेनेशन होगा तो टाइम ज़्यादा लग जाएगा। ये रिवीजन के लिए हमारा क्लास लगाया जा रहा है, ठीक है, ताकि लास्ट टाइम में आप रिवीजन कर सकें। तो और बाकी जो है वो मॉक टेस्ट आप लोग ज़रूर लगाइए, बीपीएससी का फुल लेंथ टेस्ट हमारे ऐप EDU Sol में जा करके। आज आप लोगों को सेट नंबर 24 लगाना है, ऐप का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, अभी जाइए और टेस्ट ज़रूर लगाइएगा, ठीक है। इसका रिजल्ट आप लोगों को कल दिखाया जाएगा। और करंट अफेयर के लिए आपको बता दूं कि सबसे बेहतरीन करंट अफेयर हमने तैयार किया है पूरे 20 महीने का, ये भी आप लोगों को ई बुक सेक्शन में हमारे ऐप में ही मिल जाएगा। चलिए फिर पीडीएफ भी आप लोगों को इसी ऐप में और टेलीग्राम में भी मिल जाएगा, टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है।